Hello everyone, welcome to Online Study Point. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप लोगों के लिए जो 2020 के सेलेक्टेड 1000 Current Affair की सीरीज चलाई जा रही थी, जिसमें कि हम हर मंथ के सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट Current Affair को डिस्कस कर रहे थे, तो आज का ये आखिरी पार्ट है, मतलब कि आज का ये जो बारहवां पार्ट है, इसमें हम दिसंबर मंथ के सभी सेलेक्टेड Current Affair के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। इस तरह आप लोगों के 1000 Current Affair के ये जो क्वेश्चन की सीरीज़ है ये कंप्लीट हो जाएगी। तो यदि आप लोगों को चैनल के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो है इनकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। इसके अलावा यदि आप एनटीपीसी और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए एक स्पेशल चैनल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है my exam, तो इससे भी आप जुड़ सकते हैं। तो देखिए, हर मंथली वीडियो में हम लोगों ने ये सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया था, तो आज भी हम इन्हीं सभी टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले ऑर्गन डोनर मेमोरियल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया है राजस्थान में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में राष्ट्रीय अंगदान दिवस ये मनाया गया था 27 नवंबर को, और इसी के मौके पर राजस्थान में भारत के पहले ऑर्गन डोनर मेमोरियल का उद्घाटन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लोकसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं उत्पल कुमार सिंह। इन्होंने स्थान लिया है स्नेहलता श्रीवास्तव का। मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो स्नेहलता श्रीवास्तव है ये लोकसभा की पहली महिला महासचिव थी, जिनके स्थान पर उत्पल कुमार सिंह ये बन गए हैं नए महासचिव। हाल ही में बाटा के ग्लोबल सीईओ के रूप में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो बाटा जो कि एक ग्लोबल फुटवेयर ब्रांड है, इसके सीईओ के रूप में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय बन गए हैं संदीप कटारिया। हाल ही में सरयू नदी पर भारत की पहली लग्जरी क्रूज सर्विस की शुरुआत की गई है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है रामायण क्रूज सर्विस। सरयू नदी, तो देखिए इसी सरयू नदी के किनारे अयोध्या शहर ये बसा हुआ है, जो कि स्थित है उत्तर प्रदेश में। आप लोगों के लिए ये जो रेलवे की स्पेशल Ebook है, जिसमें कि आप लोगों के लिए छिहत्तर सौ one liner question cover कराए गए हैं, जिसमें कि पाँच हज़ार जीके के क्वेश्चन है, सोलह सौ साइंस के और एक हज़ार Current Affair के क्वेश्चन one liner फॉर्मेट में कवर कराए गए हैं, जो कि खास तौर पर आपके रेलवे एग्जाम को ध्यान में रख करके तैयार किए गए हैं। इसे आप परचेस कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। हाल ही में देश का पहला हंड्रेड ऑक्टेन पेट्रोल जिसका नाम है एक्स्ट्रा प्रीमियम हंड्रेड, ये किसने लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। हाल ही में किसने देश भर में सभी थानों और जांच एजेंसियों के दफ्तरों में सीसीटीवी लगाने का निर्देश दिया है? तो ये निर्देश दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। हाल ही में ह्यूरन इंडिया द्वारा जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार भारत की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? देखिए महिला की बात की जा रही है तो ये बन गई है एचसीएल की चेयरमैन रोशनी नाडार, और ये है पहले स्थान पर। दूसरे स्थान पर बायोकॉन के संस्थापक किरण मजुमदार शॉ, तीसरे स्थान पर लीना गांधी और चौथे स्थान पर रहे हैं नीलिमा मोटापार्ती।
हाल ही में मसालों के राजा कहे जाने वाले किस व्यक्ति का निधन हुआ है? तो मसाला किंग के नाम से फेमस अभी हाल ही में धर्मपाल गुलाटी जी का निधन हो गया है। हाल ही में विश्व मृदा दिवस ये कब मनाया गया, यानी कि वर्ल्ड सॉइल डे, तो ये मनाया जाता है पाँच दिसंबर को। और इस बार जो वर्ल्ड सॉइल डे मनाया गया इसकी थीम थी keep soil alive protect soil biodiversity. हाल ही में टाइम मैगजीन के द्वारा किड ऑफ द ईयर ये किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है भारतीय मूल की गीतांजलि राव को। हाल ही में ग्लोबल टीचर प्राइज से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए महाराष्ट्र के एक शिक्षक है जिनका नाम है रणजीत सिंह दिसाले, इन्हें ग्लोबल टीचर अवार्ड से नवाजा गया है। हाल ही में PETA person of the year किसे चुना गया है? तो PETA person of the year 2020 ये चुने गए हैं बॉलीवुड अभिनेता जॉन अब्राहम। हाल ही में फिक्की के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में फिक्की के नए अध्यक्ष बन गए हैं उदय शंकर, इन्होंने स्थान लिया है संगीता रेड्डी का। यदि हम बात करें फिक्की की, यानी कि federation of Indian chambers of commerce and industry, इसकी स्थापना हुई थी 1927 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। हाल ही में एक अंगूठी में 12,638 हीरे जड़कर किस राज्य के ज्वेलर ने Guinness book of world record बनाया है? तो ये बनाया है उत्तर प्रदेश के मेरठ के एक ज्वेलर ने, जिनका नाम है हर्षित बंसल। देखिए जो हर्षित बंसल है इनकी उम्र है केवल 25 साल और इन्होंने एक अंगूठी में 12,638 हीरे जड़ करके एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है और इन्होंने इस अंगूठी का नाम दिया है मेरी गोल्ड। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चंद्रमा पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश कौन बना है? तो दूसरा देश ये बन गया है चाइना, पहला है अमेरिका। आप लोगों के लिए ये जो ईयरली Current Affair की पीडीएफ है जिसमें कि जनवरी 2020 से लेकर के दिसंबर 2020 तक के सभी important selected current affair one liner format में कवर कराए गए हैं, जो कि आपके आगामी सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसे आप परचेस कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। हाल ही में बुवेरी चक्रवात का नाम किस देश ने रखा है? तो बुवेरी चक्रवात जो कि अभी चर्चे में रहा है, इसका नामकरण किया गया है मालदीव के द्वारा। इसकी कैपिटल है माले, करेंसी है रुपया, प्रेसिडेंट है इब्राहिम मोहम्मद सोली। और भारत और मालदीव के बीच एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है ई कुवरिन। वाराणसी अन्नपूर्णा की चोरी की हुई मूर्ति को किस देश से एक सदी बाद भारत वापस लाया जा रहा है? तो इसे वापस लाया जा रहा है कनाडा से। हाल ही में नासा के किस अंतरिक्ष यात्री ने पहली बार इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में मूली की फसल उगाई है? तो नासा के एक अंतरिक्ष यात्री है जिनका नाम है केट रूबिन्स, इनके द्वारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में पहली बार मूली की फसल उगाई गई है और नासा के द्वारा इस एक्सपेरिमेंट को नाम दिया गया है प्लांट हैबिटेट ज़ीरो टू।
भारत दुनिया के सबसे बड़े नवीकरणीय ऊर्जा पार्क की स्थापना कहाँ करेगा? तो ये स्थापित किया जाएगा गुजरात के कच्छ में और इसकी आधारशिला भी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखी गई है। हाल ही में अमेरिका के किस पूर्व राष्ट्रपति के स्कूल में पहनी गई बास्केटबॉल जर्सी 1.5 करोड़ में बिकी है? तो ये बिकी है अमेरिका के जो चवालीसवें क्रम के प्रेसिडेंट रहे हैं बराक ओबामा, इनकी जर्सी। अगला क्वेश्चन है, एशिया कप 2021 की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो एशिया कप 2021 की मेज़बानी करेगा श्रीलंका। जबकि जो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप है जो कि होना है 2023 में, इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत। जबकि जो आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप है जो कि होना है 2021 में, इसे होस्ट करेगा न्यूजीलैंड। हाल ही में किस देश ने दुनिया की ऐसी पहली मृत्यु को कानूनी रूप से प्रमाणित किया है जो कि वायु प्रदूषण के कारण हुई है? तो ये प्रमाणित किया गया है ब्रिटेन के द्वारा। इसके अलावा जो ब्रिटेन है ये क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला विश्व का पहला देश भी है। हाल ही में 2020 के world athlete of the year का खिताब किसने जीता है? तो ये जीत लिया है यूलिमार रोजस और मोंडो डुप्लांटिस, यानी कि बोथ बी एंड सी ने। यूलिमार रोजस ये कौन है? तो ये वेनेजुएला के एक ट्रिपल जंपर हैं और मोंडो डुप्लांटिस जो कि एक स्वीडिश पोल वॉल्टर है। इन दोनों को ही 2020 के world athlete of the year का खिताब दिया गया है। कीवी के लिए जैविक प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये भी हाल ही में बन गया है अरुणाचल प्रदेश, जिसने कि कीवी के लिए जैविक प्रमाण पत्र हासिल किया है। अब ये जैविक प्रमाण पत्र ये क्या होता है? कहने का मतलब है ये है कि किसी भी फल या सब्जी को उगाने के लिए जब किसी भी प्रकार के जैवनाशक या रसायन का उपयोग नहीं किया जाता है तब ये होती है जैविक खेती। तो इसी के लिए मतलब कि जैविक प्रमाण पत्र, कीवी के लिए जैविक प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला पहला राज्य बना है अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस शहर को यूनेस्को के विश्व विरासत शहरों की लिस्ट में शामिल किया गया है? तो हाल ही में मध्य प्रदेश के ग्वालियर और ओरछा इन दोनों को ही यूनेस्को के विश्व विरासत शहरों की लिस्ट में शामिल किया गया है। हाल ही में नेपाल और चाइना के द्वारा किए गए सर्वे के अनुसार माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी हो गई है? तो देखिए वैसे तो इसकी ऊंचाई थी 8848 मीटर, लेकिन हाल ही में नेपाल और चाइना ने ये जो सर्वे किया है इसके अनुसार इसकी ऊंचाई बढ़कर हो गई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर। फोर्ब्स द्वारा जारी किए गए 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में टॉप पर कौन रहा है? तो इसमें टॉप पर रही हैं जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल, दूसरे स्थान पर क्रिस्टीन लेगार्ड, तीसरे स्थान पर भारतीय मूल की कमला हैरिस जो कि अभी हाल ही में अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनाई गई हैं, और भारत की जो वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन जी इसमें रही हैं इकतालीसवें स्थान पर। हाल ही में किस देश ने पहली बार अपने कृत्रिम सूर्य यानी कि आर्टिफिशियल सन परमाणु संलयन रिएक्टर को सफलतापूर्वक संचालित किया है? तो ये संचालित किया गया है चाइना के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस 2024 में होने वाले खेलों में किस खेल को आधिकारिक तौर पर ओलंपिक खेलों का दर्जा दिया है? तो ये दिया गया है ब्रेक डांस को। हाल ही में नई दिल्ली में मतलब कि नई दिल्ली में नए संसद भवन का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 10 दिसंबर को। हाल ही में दुनिया का पहला सैटेलाइट आधारित नैरो बैंड आईओटी, आईओटी मतलब कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स नेटवर्क, ये किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है बीएसएनएल के द्वारा। हाल ही में 100% ऑर्गेनिक दर्जा पाने वाला पहला यूटी कौन बना है? तो देखिए, जैविक खेती लागू करने वाला पहला राज्य ये तो आप जानते हैं सिक्किम है, लेकिन पहला यूटी ये भी हाल ही में बन गया है लक्षद्वीप। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जस्टिस सीमा कोहली को किस राज्य के हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस नियुक्त किया है? तो जस्टिस सीमा कोहली ये भी हाल ही में तेलंगाना उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश बन गई हैं। इन्होंने स्थान लिया है राघवेंद्र सिंह चौहान का। राघवेंद्र सिंह चौहान जो कि अब उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। हाल ही में जारी किए गए मानव विकास सूचकांक 2020 में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो इसमें पहले स्थान पर रहा है नॉर्वे। अपने देश भारत की रैंकिंग है 131। हाल ही में किस राज्य का नेहरू प्राणी उद्यान आईएसओ सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला पहला चिड़ियाघर बन गया है? तो ये बन गया है तेलंगाना का नेहरू प्राणी उद्यान। हाल ही में किस देश का चांग ई फाइव यान चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने लेकर के पृथ्वी पर लौटा है? तो चांग ई फाइव मिशन ये रिलेटेड है चाइना से, मतलब कि ये चाइना का चंद्र मिशन है जो कि अभी हाल ही में चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने लेकर के पृथ्वी पर लौटा है। हाल ही में 2020 के बेस्ट फीफा प्लेयर का खिताब मेंस कैटेगरी में किसने जीता है? तो मेंस कैटेगरी में जीता है रॉबर्ट लेवांडोस्की ने, जो कि बिलोंग करते हैं पोलैंड से। और यह खिताब वुमेन कैटेगरी में जीता है लूसी ब्रॉन्ज ने, जो कि बिलोंग करती हैं इंग्लैंड से। तो दोनों ही कैटेगरी आप याद रखेंगे। हाल ही में उत्तर प्रदेश के जेवर ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम क्या रखा गया है? तो ये रखा गया है द नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि बनने के बाद एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहलाएगा। हाल ही में यूनेस्को ने किस देश की हॉकर संस्कृति को सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया है? तो ये शामिल किया गया है सिंगापुर की हॉकर संस्कृति को। सिंगापुर की यदि हम बात करें तो इसकी कैपिटल है सिंगापुर सिटी, करेंसी है डॉलर। इसके अलावा हाल ही में आईएमडी के द्वारा जो global smart city index release किया गया था, इसमें सिंगापुर रहा था टॉप पर, भारत की तरफ से हैदराबाद रहा था टॉप पर। ओवरऑल इसकी रैंकिंग थी पचासी। हाल ही में मसालों से विश्व की सबसे बड़ी पेंटिंग बना करके किसने Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज किया है? तो ये नाम दर्ज किया गया है नेहा सिंह के द्वारा, जो कि बी एच यू यानी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की एक छात्रा है। इन्होंने मसालों से विश्व की सबसे बड़ी पेंटिंग बनाई है।
हाल ही में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले यूट्यूबर ये कौन बने हैं? तो हाल ही में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले यूट्यूबर ये बन गए हैं रयान काजी। इनकी उम्र है मात्र नौ साल और इनकी सालाना इनकम 270 करोड़ रुपए आकी गई है। इनका यूट्यूब पर जो चैनल है इसमें ये टॉयज़ का यानी कि खिलौनों का रिव्यू करते हैं। तो इसी के साथ पहले स्थान पर रहे हैं रयान काजी, दूसरे स्थान पर जिम्मी डोनाल्डसन, तीसरे स्थान पर डूड परफेक्ट और चौथे स्थान पर है रेट एंड लिंक। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है? तो विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया गया है चाइना के द्वारा, जिसका नाम रखा गया है फास्ट। यहाँ फास्ट की फुल फॉर्म बनती है 500 मीटर अपर्चर स्फेरिकल टेलीस्कोप। हाल ही में एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं विनीत अग्रवाल। इन्होंने स्थान लिया है निरंजन हीरानंदानी का। एसोचैम यानी कि associated chamber of commerce and industry, इसकी स्थापना हुई थी 1920 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। हाल ही में किस दिग्गज अभिनेता को अमेरिका के न्यू जर्सी में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किए गए हैं धर्मेंद्र प्रधान। तो जो धर्मेंद्र प्रधान है, फिल्मी जगत में मतलब कि सिनेमा में इनके उत्कृष्ट योगदान के लिए इन्हें न्यू जर्सी में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया है और इस अवार्ड से सम्मानित होने वाले ये पहले भारतीय अभिनेता बन गए हैं। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये बनाया जाएगा राउरकेला में, जहाँ लगभग बीस हज़ार लोगों के बैठने की क्षमता होगी। यहाँ से आप कुछ रिलेट कर सकते हैं। देखिए जो हॉकी मेंस वर्ल्ड कप है, हॉकी मेंस वर्ल्ड कप जो कि 2023 में होगा और इसे ओडिशा होस्ट करेगा। ओडिशा के भुवनेश्वर और राउरकेला में, मतलब कि भुवनेश्वर का जो कलिंगा स्टेडियम है और राउरकेला का बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम, यहाँ इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। हाल ही में किस स्थल को भारत के बयालीसवें रामसर स्थल के रूप में चुना गया है? तो त्सो कार झील जो कि स्थित है लद्दाख में, ये भी हाल ही में भारत का बयालीसवां रामसर स्थल बन गया है। भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित करने का प्रस्ताव है? तो भारत की ये जो पहली लिथियम रिफाइनरी है ये ओपन की जाएगी गुजरात में। भारत का पहला hot air balloon wild life safari किस बाघ अभ्यारण्य में शुरू किया गया? तो ये शुरू किया गया है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में, जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। बीएससी की 21 साल की छात्रा जिनका नाम है आर्य राजेंद्रन, ये किस राज्य की सबसे युवा मेयर बनी है? तो ये भी हाल ही में केरल की जो राजधानी तिरुवनंतपुरम, यहाँ सबसे युवा मेयर बनकर सामने आई है, मतलब कि ये भारत की सबसे युवा मेयर बन गई हैं। इनकी उम्र है 21 साल। हाल ही में किस देश की नौसेना ने भारतीय नौसेना की पनडुब्बी जिसका नाम है आईएनएस सिंधुवीर, इसे अपने बेड़े में शामिल किया है? तो ये शामिल किया गया है म्यांमार के द्वारा। हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने भारत की सौवीं किसान रेल को हरी झंडी दिखाई है और यह जो नई सर्विस है ये किन राज्यों को जोड़ने के लिए शुरू की गई है? तो ये जोड़ेगी महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल को। यदि आप लोगों को याद होगा तो छः या सात महीने पहले भारत की जो पहली किसान रेल चली थी, ये चलाई गई थी महाराष्ट्र में जो नासिक है, मतलब कि नासिक के देवलाली से बिहार के दानापुर तक भारत की पहली किसान रेल, जबकि भारत की, दक्षिण भारत की जो पहली किसान रेल है, ये चलाई गई थी आंध्र प्रदेश से दिल्ली के बीच। और ये है सौवीं किसान रेल जो कि महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल को जोड़ेगी। हाल ही में तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला ये कौन बना है? तो ये बन गया है मयिलादुथुराई। तमिलनाडु जो कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लागू करने वाला भारत का पहला राज्य भी है। भारत में पहली बार पूरी तरह से स्वचालित चालक रहित, यानी कि बिना ड्राइवर के, ये जो ट्रेन सेवा की सर्विस है ये कहाँ शुरू की गई है? ये शुरू की गई है नई दिल्ली में। हाल ही में किस राज्य ने डिजिटल इंडिया अवार्ड जीता है? तो हाल ही में जो बिहार है इसने डिजिटल इंडिया अवार्ड अपने नाम किया है। हाल ही में किस फुटबॉलर को दशक के यानी कि डिकेड के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के अवार्ड से नवाजा गया? तो ये नवाजे गए हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जो कि पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर हैं। इसके साथ ही ये दुनिया के पहले अरबपति फुटबॉलर बन गए हैं। हाल ही में किस राज्य में जाति के स्टिकर वाले वाहनों के मालिकों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जा रही है? मतलब कि अब वाहनों पे आप अपने कास्ट को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि आप किस कास्ट से हैं, तो ऐसे वाहन के मालिकों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जा रही है उत्तर प्रदेश में। हाल ही में किस शहर में भारत का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र खोला गया है? तो ये खोला गया है लेह में। हाल ही में भारत के पहले स्वदेशी निमोनिया टीके जिसका नाम है न्यूमोसिल, ये किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा। तो आपने ये याद रखना है कि भारत का पहला स्वदेशी निमोनिया टीका, इसका नाम क्या है? न्यूमोसिल। हाल ही में भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क उत्तराखंड के किस शहर में स्थापित किया गया? तो भारत का ये जो पहला पॉलिनेटर पार्क है ये स्थापित किया गया है उत्तराखंड के हल्द्वानी में, जबकि उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में भारत का पहला लाइकेन पार्क स्थापित किया गया है। उत्तराखंड के नैनीताल में भारत का पहला काई पार्क स्थापित किया गया है, जबकि उत्तराखंड के ऋषिकेश में भारत का पहला ग्लास ब्रिज बनाया गया है। तो ये सभी आप याद रखेंगे जो कि भारत में पहले से रिलेटेड है और उत्तराखंड में स्थित है। हाल ही में पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज कहाँ बना? तो देखिए भारत का पहला ग्लास ब्रिज ये तो ऋषिकेश में, पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज ये बना है बिहार के नालंदा जिले में। तो दोनों में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। इसके अलावा यदि हम बात करें हैदराबाद की, तो हैदराबाद में भारत का पहला डॉग पार्क स्थापित किया गया है, जबकि हाल ही में नॉर्थ इंडिया का पहला डॉग पार्क ये स्थापित किया गया है चंडीगढ़ में। उत्तर प्रदेश के मथुरा में भारत का पहला हाथी हॉस्पिटल यानी कि हाथी के लिए अस्पताल ये स्थापित किया गया है।
तो ये सभी आप याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट डे की यदि हम बात करें तो एक दिसंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड एड्स डे, जिसकी थीम थी ग्लोबल सॉलिडेरिटी शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी। दो दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, चार दिसंबर को नेवी डे, पाँच दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे अभी मैंने बताया है, सात दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस, दस दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस, जिसकी थीम थी recover better stand up for human rights. ग्यारह दिसंबर को माउंटेन्स डे यानी कि इंटरनेशनल माउंटेन्स डे, जिसकी थीम थी माउंटेन्स बायोडाइवर्सिटी। अठारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस और उन्नीस दिसंबर को मनाया जाता है गोवा मुक्ति दिवस, क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को ही जो गोवा है ये पुर्तगाल से मुक्त हुआ था। तो दोस्तों ये थे दिसंबर मंथ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट Current Affair के क्वेश्चन। इस तरह हमारे मंथली Current Affair की जो सीरीज़ चली आ रही थी ये अब समाप्त होती है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। यदि पसंद आया है तो इसे एटलीस्ट एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.